डॉक्टर राजेश कुमार उपाध्याय भैया C S M M S Ayurvedic महाविद्यालय में कार्यरत है। भैया यहाँ पे प्रोफेसर एंड एचओडी अगत तंत्र डिपार्टमेंट में का, इस, इस पद पर कार्यरत है। भैया ने उनका फर्स्ट वर्कशॉप जनवरी 2023 में किया था और भैया जोनल मीटिंग्स में हेल्थ मीटिंग्स और मॉर्निंग सेशंस को अटेंड कर रहे हैं। तो भैया आपका स्वागत है, ओवर टू you.
सभी को नमस्ते, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मैं डॉक्टर Rajesh Upadhyay अपनी शेयरिंग रख रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि इस शेयरिंग के बारे में आप लोग थोड़ा सा अपनी राय रखेंगे, ओपिनियन रखेंगे, ताकि मेरे कार्यों में थोड़ा परिमार्जन हो सके और मेरे मैं में थोड़ा चेंज आ सके। तो भैया जैसा कि इसमें पॉइंट को लेते हुए अभ्यास एक और अभ्यास दो में मेरी क्या समझ बनी, इसके कंसर्न में मैं बात कर रहा हूँ। तो मैं स्वयं चैतन्य के द्वारा स्वयं में चल रही कल्पनाशीलता, भाव विचार को ठीक से देख पा रहा हूँ। इसको उदाहरण के रूप में मैं देना चाहूँगा कि जैसे कोई भूतकाल में घटित घटनाएँ जो होती है वो बार-बार मन में आती रहती है और उससे पूरा दिन भी खराब हो सकता है। तो उसमें कल्पनाशीलता चलती रहती है, तो हम उसको डाइवर्ट अगर करते हैं वो कल्पनाशीलता को, तो उसमें हम सहज रह सकते हैं और सहज स्वीकृति उसमें रहती नहीं है, क्योंकि जो मन को विचलित करती हो, जो मन को तकलीफ देती है, वो उससे हम सही समझ के द्वारा और सहज स्वीकृति के द्वारा और सही संबंध के द्वारा कार्य को हम ठीक से कर सकते हैं। इसमें ये चीजें मुझे समझ में आ रही है। स्वयं में सहज भाव, स्वभाव, मानवीय मानवीय स्वभाव के अनुरूप भावों को मैं देख पा रहा हूँ। मैं इन भावों की निरंतरता को बनाए रखना चाहता हूँ। तो इसका एक उदाहरण के रूप में मैं सामने रख रहा हूँ कि एक दिन मेरे एक फ्रेंड का फोन आया, जो कि जिसको मैंने कभी पहले देखा नहीं था। सिर्फ कुछ आवाजें सुन के ही मैं एनालाइज किया था। तो वो आए और उनसे मेरी बातचीत भी हुई। तो जब ये मैं महसूस किया कि उनसे बातचीत करने में मेरा भाव जो है वो ठीक ही था। भाव के बारे में मैं बहुत उसमें अच्छा था। मतलब जैसे कि किसी को बुलाया जाता है, कोई गेस्ट आता है तो जैसा भाव होना चाहिए, उसको रिसीव करना, उससे हँसते हुए बात करना, ठीक से बात करना। और क्योंकि उनके ऊपर भी कुछ चीजें रहती है कि मैं वहाँ पहुंचूँगा तो पोजीशन क्या रहेगी, कोई मुझे बात करेगा कि नहीं करेगा, रिसीव करेगा नहीं करेगा, ये सब चीजें मन में चलती रहती है। तो जिस तरीके से जो भाव से मैंने रिसीव किया, बातचीत किया, आगे बातचीत हुई, तो उससे ये मुझे ये बोलना है कि अगर अपने भाव ठीक रहे तो अगले आदमी के भाव को हम समझ सकते हैं, और समझ कर बात जो होती है वो बहुत दूरगामी परिणाम करती है और उससे बहुत अच्छा मैसेज आता है। तो ये, मैं यही बताना चाह रहा था कि आदमी आपके फ्रेंड कहीं भी हो और किसी भी तरीके से रहे तो आप कनेक्टेड है, और आप जब भी बात करते हैं तो अच्छे भाव से अगर आप बात करते हैं तो वो समझ सकते हैं। ठीक उसी तरीके से उनसे भी लोग उम्मीद करते हैं कि जब भी बात करें तो एक अनुकूल वातावरण से ही बात करना चाहिए, ताकि उससे जो खुशी मिलती है वही एक लोगों को जोड़ सकती है और करीब ला सकती है। तो इससे बहुत सारी चीजें कम हो सकती है। जो दुराभाव है, जो लोगों में थोड़ी कमियाँ दिखाई देती है कि लोग गुस्से हो जाते हैं, आपस में बात नहीं करते। घरों में भी मैं बहुत बार देखता हूँ कि पति पत्नी रहते हैं, मैं ज्यादा दूर का नहीं, अपना भी उदाहरण दे सकता हूँ कि काफी दिन हो, जैसे कुछ छोटे मोटे हॉट डिस्कशन हो गया तो बहुत बार बातें ही नहीं होती है, वो कुछ समय के बाद बात होती है। तो अगर हम ये समझ के साथ चले तो कुछ प्रॉब्लम्स कम हो सकते हैं। तो ये चीजें मैंने बहुत करीब से देखा है, और ये सब चीजें जो हम जी के देखते हैं, जो बातें हम सुन रहे हैं यूएचबी के संदर्भ में जो बातें आती है तो उसको हम जी के देख रहे हैं, मतलब सिर्फ इसको थियोरेटिकल नहीं देख रहे, तो उसको हम जितना हो सके वो जी के देखते हैं। तो आप लाइफ अगर जीते हैं तो उसमें बहुत सारी चीजें आ जाती है। जैसे आप आप दिन भर के काम आप करते हैं तो उसमें ये चीजें जब आप आ, किसी को ठीक तरीके से बात करते हैं, समझ के बात करते हैं, और एक फ्रेंडशिप वाली जो बात है वो सामने रख के बात करते हैं, तो वो आदमी को भी खुशी होती है और आपको भी दिल से बहुत अच्छा लगता है। तो दूसरी बात मैं रखना ये चाह रहा था कि बोलने का तात्पर्य ये है कि हम अगर स्वयं में सहज भाव और स्वभाव से अगर काम करते हैं तो वो सब चीजें हमें अच्छी दिखाई देती है। और यही मानवीय स्वभाव है कि हम अपने को किस तरीके से लोगों के सामने प्रस्तुत करें और उसी से व्यवहारिक जो जीवन है वो जीने में आसानी हो जाती है। तो इन सहज भावों के साथ हम संगीत में आराम में रह सकते हैं और सुखी रहते हैं, जैसा कि मैंने उदाहरण दिया है। और मुझमें कौन सा भाव चले इसका निर्णय मैं स्वयं लेता हूँ और इस अर्थ में अपने सुख दुख के लिए मैं ही जिम्मेदार रहता हूँ और पूरी तरीके से जिम्मेदार रहता हूँ। जैसा कि मैंने एग्जाम्पल्स दिया, उसमें ये चीजें समझ में आ रही है कि अगर हम किसी के साथ ठीक बात करते हैं तो वो बातें ठीक ही रहती है, उसमें कोई दो राय नहीं होती। लेकिन अगर मैं मेरे मन से ही ठीक से बात नहीं करूँ, गुस्से में रहूँ और लोगों से हमेशा उसी तरीके से बर्ताव करूँ, तो मेरे बारे में भी लोगों की जो धारणा है वो बदल जाती है और लोगों को ये लगता है कि ये आदमी हमेशा गुस्से में रहता है, तो क्या बात करना है, इस व्यक्ति के साथ क्या बात करना है। तो ये चीजें कहीं ना कहीं उसमें निकल कर आती है। तो इसका उदाहरण एक और मैं देना चाहता हूँ कि दूसरों की शिकायत से हम मुक्त होते हैं और अपने में परिमार्जन के लिए, सुधार के लिए तत्पर रहते हैं। एक और उदाहरण मैं देना चाहूंगा जो मेरे साथ ये घटना हुई है। मैं एमपी में जबलपुर में अपने घर पे गया था और कुछ सब्जी लेने के लिए सुबह सुबह मार्केट गया और वहां पे मेरा मोबाइल चोरी हुआ। तो चोरी हुआ तो वहां पे अब बात तो करने में अच्छा लगता है कि व्यवहार, लेकिन व्यवहारिक जीवन में जब ये प्रॉब्लम आती है तो उस वक्त ये चीजें समझ में आती है कि कितना मुश्किल होता है खुद को संभालना और खुद को बैलेंस रखना। ये चीजें जब प्रैक्टिकली सामने आती है तो ये समझ में आती है। तो मोबाइल तो चोरी हुआ, उसमें मोबाइल के जो कवर था उसके अंदर पैसे भी थे, लेकिन थोड़ी देर तक चोरी तो हो गया। फिर उसके बाद मैं सोचा कि अब क्या करना है, क्योंकि परिस्थितियां तो ऐसी थी कि पैसे भी नहीं थे, गाड़ी की चाबी थी, सिर्फ गाड़ी लेके घर पे आना था, तो कुछ सब्जी खरीद भी नहीं पाए थे। लेकिन उस वक्त मैंने मेरे भाव को बदलने नहीं दिया, लेकिन मन में तो गुस्सा तो आ ही रहा था कि मोबाइल चोरी हुआ और उसको किस तरीके से हैंडल किया जाए। तो सिचुएशन को हैंडल करना ये बहुत जरूरी है और ऐसी सिचुएशन किसी के साथ भी आ सकती है। तो जस्ट एक उदाहरण के माध्यम से मैं ये बताया कि परिस्थितियां कैसी भी हो और अपने मैं को ठीक तरीके से और पूरा फुल कॉन्शियस से उसे अगर ठीक रखे तो बहुत सारे प्रॉब्लम हम सॉल्व कर सकते हैं। तो उस वक्त ऐसा आदमी शून्य हो जाता है कि क्या करना है ये समझ में नहीं आता है। फिर भी मैंने स्टेप बाय स्टेप वो चीजें संभाला। जो सब्जी बेच रहा था उसी का फोन लिया और उसी फोन से अपने फोन को लगाया, लेकिन फोन पे एक बार सिर्फ हेलो आया और बाद में कट कर दिया गया। उसके बाद मोबाइल को स्विच ऑफ कर दिया गया। तो ये सिचुएशन जो मेरे साथ हुई ये किसी के साथ भी हो सकती है। तो उस क्षण मैं किसी भी तरीके का विरोध भाव न रखते हुए, कोई गुस्सा न करते हुए अपने मैं को बहुत ठीक तरीके से संभाला और आगे की जो प्रोसेस है जैसे एफआईआर करना, वो सब चीजें मैं किया मैं, क्योंकि वो प्रोसीजर का पार्ट रहता है, क्योंकि अगर वो रख दिया इसी तरीके से और मिसयूज हुआ तो बहुत सारी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो मुझे ये बोलना है कि बहुत बार यूएचयू में ऐसा बताया जाता है, मैं ही क्वेश्चन पूछा था उसमें एक दो बार कि बहुत बार चोर चोरी करता है तो उसकी क्या भावना रहती है चोरी के पीछे। तो वहां पे भी यही चीजें मुझ निकल के आई थी कि उसकी भी कुछ मजबूरी होगी, वो चोरी अपने पेट भरने के लिए या अपने परिवार के खाना के लिए या जो अन्न जो चाहिए उसके लिए चोरी कर रहा है। तो वो भावना मेरे अंदर भी उस वक्त आ गई कि चोर ने चोरी किया होगा तो उसकी कोई मजबूरी हो सकती है। तो ये सब चीजें जो है जै, जैसा कि भाव उस वक्त नॉर्मली जो होना चाहिए, गुस्सा आना, ये चीजें वो हुई नहीं। लेकिन ये जो यूएचबी में जुड़ने की वजह से जो परिमार्जन हुआ है उसके कारण ये चीजें जो है कि वहां पे भाव हम मैंने बदलने नहीं दिया और वो चीजों का असर ये हुआ कि मैं स्टेबल रहा और बहुत सारे सिचुएशन को हैंडल किया। तो ये चीजें बताने का अर्थ ये है कि अगर हम मैं में संयम अगर अच्छी तरीके से रखें तो बहुत सारी चीजें को हम दूर कर सकते हैं। एक उदाहरण के तौर पर मैं बताया कि ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम सोसाइटी में रहते हैं जिसको हम अपने मैं को ठीक से ठीक निर्णय लेकर और आ, समझ के आधार पर, मान्यताओं पर निर्भर न होते हुए अगर हम निर्णय लेते हैं तो बहुत दूरगामी परिणाम देते हैं और उसमें हम आराम में रहते हैं। तो यही है कि अगर हम भाव जो है, भाव का निर्णय लेकर सही तरीके से, सहज भाव का निर्णय अगर हम लेकर काम करते हैं तो आराम में रहते हैं। और जब मान्यताओं के आधार पर हम कुछ निर्णय लेते हैं तो वो निर्णय निश्चित होता नहीं है और उसमें हम आराम से रह नहीं सकते हैं। तो ये चीजें मुझे बहुत क्लियर तक समझ में आ गई है कि एक अगर हम मैं में परिमार्जन करते हैं तो ये चीजें बहुत क्लियर हो सकती है और इसकी आवश्यकता रहती है।
संबंध व्यवस्था और सह अस्तित्व का भाव मुझमें सहज स्वीकार होता है और इसलिए इसलिए मैं निरंतर ये चीजों की तरफ ध्यान देता हूँ, जिससे संबंध व्यवस्था और सह अस्तित्व को समझना मेरी मूलभूत आवश्यकता है। जैसा कि मैं उदाहरण में लिया हूँ कि संबंध को किस तरीके से आपको संभालना है, किस तरीके से व्यवस्था में रहकर और सह अस्तित्व के साथ अपनी भागीदारी, मतलब व्यवस्था अपने से बड़ी व्यवस्था में भागीदारी कैसे दे पाए, ये सब चीजें बहुत जरूरी है। तो और प्रकृति के बारे में जो मेरा विचार है या जो आ, मेरे कंसेप्ट है वो ऐसा है कि प्रकृति के प्रति जो है आप जागरूक रहे और जो वातावरण में पोल्यूशन फैल रहा है उसको किस तरीके से कंट्रोल किया जाए। तो कंट्रोल करने के लिए तो सही है कि आपको कुछ न कुछ करना पड़ेगा, ऐसे तो नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे मैं मेरा रोल जो बता रहा हूँ वो बहुत एक तरीके से अहम है। हम एक ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हैं, वी इन्वायरमेंट ऑर्गेनाइजेशन है संभाजी नगर में, उससे हम जुड़े हैं और रोज सुबह हम कम से कम दो सौ पौधे लगाते हैं जो औरंगाबाद के डिवाइडर है, वहाँ पे हम पौधे लगाते हैं और उसका संरक्षण करते हैं, उसको पानी देते हैं। तो कुछ लोग जो है वो पानी देते हैं, कुछ लोग पौधे लगाते हैं, खुद खाद की व्यवस्था करते हैं। और सिर्फ पौधे लगा देने से तो काम चलेगा नहीं, उसको नरिशमेंट देना रहता है, तो खाद टाइम टाइम पे उसको खाद और पानी देते हैं। तो ये जो चीजें हैं ये हम हमारे लाइफ में अगर जोड़ देते हैं तो आपकी लाइफ और अच्छी हो सकती है। जैसा कि मैं बताया कि जानवरों के प्रति भी हमारा जो आ, जो समझदारी से काम करना है वो भी जरूरी है। और ऐसा नहीं कि जानवर है तो उसको कोई आ, कोई इस तरीके की फीलिंग नहीं है, उसको खाना नहीं देना है या वो परेशान है तो उसको मदद नहीं करना। तो आ, तो एनिमल के प्रति भी हमारी भावना ठीक रहनी चाहिए। जैसा कि मैं मेरे पास भी डोमेस्टिक एनिमल है, तो उनकी रक्षा, संरक्षण, पोषण हर एक की भावना हमारे मन में रहती है और उसके उसी तरीके से हम उनके स्वास्थ्य के प्रति, उनके भोजन के प्रति जागरूक रहते हैं, क्योंकि उनका उतना ही काम है, क्योंकि वो सोचने की क्षमता उनके अंदर ज्यादा नहीं रहती, तो जितना उनकी जरूरत है उतना वो पूर्ति हो जाती है और वो आराम में रहते हैं। प्रॉब्लम सिर्फ मानव से है, मानव की भूख जो है वो मिटती नहीं है जल्दी। तो भूख नहीं मिटती यानी वही बात मैं फिर से यहाँ पे लाना चाह रहा हूँ कि जो मन में लालच रहता है, जो जैसे हमारे इसमें जैसे स्वाद की बात करें तो स्वाद एक तरह का लालच ही है। अगर हम वो स्वाद के थोड़ा सा दूर रहे या शरीर के पोषण के लिए काम करें तो हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा, न कि टेस्ट के लिए काम करे। तो अगर टेस्ट ही लेना है तो शरीर कभी भी स्वस्थ नहीं रह सकता है। यहाँ तक मुझे ये चीजें दिखाई देती है। और आ, हर क्षण निर्णय पूर्वक अपने भाव को संबंध की व्यवस्था और सह अस्तित्व के भाव के अर्थ में सुनिश्चित कर मैं सुखी रह पाता हूँ, जो कि मैंने पहले उदाहरण के तौर पे बताया था। और हर क्षण मैं ऐसा सुनिश्चित कर के मैं निरंतर सुखी होता हूँ। तो इसमें संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व को संपूर्णता से समझने के आधार पर हमारा भाव सहज रूप से संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व के अर्थ में होता है, तो हम निरंतर सुखी रहते हैं। और अभ्यास दो के बारे में अगर मैं बात करूँ तो इसमें जो मैं और शरीर दोनों की जो वास्तविक वास्तविकताएँ हैं, दोनों अलग-अलग है। मैं ये अनुभव कर सकता हूँ कि मैं और शरीर की क्रियाएँ अलग-अलग होती है। उदाहरण के रूप में आस्वादन, जैसे मिठाई का टेस्ट और संवेदना, शरीर और उसे पढ़ने का काम करता है और शरीर पढ़ने का काम नहीं करता है, सेल्फ पढ़ने का काम करता है, उसको रीड करता है सेंसेशन को, और उस तरीके से वो शरीर की पूर्तता अलग है और मैं की पूर्तता अलग होती है। उदाहरण एक और देना चाहता हूँ मैं कि जैसे शरीर और मैं में फर्क अगर देखना है तो जैसे मैं गाड़ी चला रहा हूँ तो मेरे हाथ पैर, हाथ जो है ब्रेक पे रहते हैं और पैर ब्रेक पे रहते हैं और हाथ स्टेयरिंग पे रहता है। तो उसका लेफ्ट एंड राइट या स्ट्रेट जाना है, इसका जो निर्णय है वो मैं लेता हूँ और हाथ और पैर सिर्फ वो इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हैं, और जिसकी वजह से खतरा देखने के बाद जो संभलने का काम होता है वो मैं के द्वारा होता है और मैं ही निर्देश देता है शरीर को कि अभी संभलना है, ब्रेक लगाना है। तो ये सब चीजें जो है मुझे पूरी तौर से क्लियर कट समझ में आ रही है। तो आ, शरीर को क्या संकेत देना है, किस संवेदना को पढ़ना है, इसका निर्णय मैं ठीक लेता हूँ। वो एक इसका एक और उदाहरण मैं देना चाहूंगा कि अभी ठंडी का मौसम है, जैसे ठंडी लगती है तो शरीर को ठंडी लगती है, लेकिन मैं ये डिसाइड करता है कि वो शरीर को ढकना है या आ, खुला रखना है। बहुत ज्यादा ठंडी अगर लगती है तो स्वेटर पहनना है या नहीं पहनना है, शरीर को प्रोटेक्शन देना है, ये सब निर्णय मैं के है और इंस्ट्रक्शन के द्वारा शरीर को ये ढका जाता है।
तो, तो ये सब चीजें मैं यूएचपी के, यूएचपी के माध्यम से ये मैं समझ पा रहा हूँ और मैं एक देख पा रहा हूँ कि शरीर और मैं दोनों अलग-अलग चीजें हैं। मैं संवेदनाओं, संवेदना से अलग होते हुए भी संवेदना को पढ़ता हूँ और इसका निर्णय मैं लेता हूँ। मैं शरीर से अलग हूँ, ये वास्तविकता समझ में आती है। बाह्य परिस्थितियों का प्रभाव शरीर तक पहुँचता है और उसी के द्वारा मैं निर्णय पूर्वक पढ़ता हूँ, उसे अर्थ देता हूँ और उससे प्रभावित होता हूँ या नहीं होता, प्रतिक्रिया करता हूँ या जिम्मेदारी पूर्वक मैं प्रस्तुत होता हूँ। तो ये सब चीजें जो है मैं के, मैं के द्वारा ही होती है। जैसा कि मैंने पहले उदाहरण बताया कि मेरे रिलेटिव चोरी होने के बाद जो बात कर रहे थे तो अलग-अलग बातें कर रहे थे। कोई ऐसा बोल रहा था कि आप तो ध्यान ही नहीं देते, कुछ लोग बोल रहे थे कि जाने दीजिए इससे कुछ नहीं होता है, बाद में हो जाएगा। तो अलग-अलग बातें जो लोगों से आती है उसको मैं एनालाइज करता हूँ और उसके, उसके, उसके हिसाब से मैं जिम्मेदारी पूर्वक प्रस्तुत होता हूँ। जैसा बाह्य परिस्थितियों का शरीर पर प्रभाव तथा मेरा निर्वाह प्रतिक्रिया पूर्वक परतंत्रता पूर्वक में जीना होता है। मैं संवेदना को निर्णय पूर्वक पढ़ता हूँ। मैं अपने संस्कार मान्यता आधारित के साथ जोड़कर उसका अर्थ निकालता हूँ। तो ये तो सही है कि बहुत सारे जो अभी डिसीजन होते हैं वो मान्यता पे आधारित होते हैं। हम ये बहुत बार एनालाइज नहीं कर पाते कि वो मान्यता के आधार पे है या सही समझ के आधार पे है। तो ये इसमें अभी बहुत सारा काम बाकी है, क्योंकि बहुत सारी मान्यताओं के आधार पे वो व्यक्ति काम करते रहता है, उसमें मैं भी प्रभावित होता ही हूँ। मेरा भी कुछ ऐसे काम जो है मान्यता के आधार पे ही हो जाते हैं। तो मैं ये अभी ये एनालाइज कर पा रहा हूँ कि मुझे मान्यता के आधार पे अगर मैं कोई काम करता हूँ तो उससे प्रभावित होना, यानी मेरे भाव और विचार वो बनते हैं और बिगड़ते हैं, वो मेरे वजह से ही बनते हैं। और मान्यता के आधार पे अगर भाव बनते हैं तो उसमें सुखी होना जरूरी नहीं है, उसे दुखी भी हो सकते हैं। और इसको मैं ठीक तरीके से देख पा रहा हूँ और उसी तरीके से तो अभी मैं क्या करता हूँ, कोई बात अगर सोचना है या भाव आ रहे हैं तो उसको मान्यता के आधार पे न जाते हुए मैं जिम्मेदारी पूर्वक और निर्णय लेता हूँ और उसके अनुरूप मैं चलता हूँ। तो जब निर्णय मैं अपने संवेदनाओं के आधार पर न लेते हुए सहज स्वभाव से, सहज स्वीकृति से अगर मैं कोई निर्णय लेता हूँ तो उसके दूरगामी परिणाम मिलते हैं और उससे मैं सुखी रहता हूँ। तो आ, कुछ चीज़ें जो मैं बताना चाह रहा था वो उसमें ये ये चीज़ें थी। और संवेदना संवेदना को पढ़ने के आधार पर आ, बाहर की घटनाओं, दूसरे का व्यवहार कार्य, दूसरे का व्यवहार कार्य जैसे ध्वनि, शब्द, अर्थ, दूसरों के व्यवहार कार्य में भाव के बारे में मेरा आकलन, बाहर भौतिक रासायनिक घटनाएँ होती है, शरीर पर प्रभाव पड़ता है और संवेदनाओं, सूचनाओं और घटना के बारे में मेरा आकलन मैं करता हूँ और उसके बाद मैं ये निर्णय लेता हूँ और ज़िम्मेदारी पूर्वक उसका निर्वाह करता हूँ। तो दूसरा पॉइंट ऐसा है कि मेरा शून्य में सह अस्तित्व में बना हुआ है और मैं ये चीज़ों को देख पा रहा हूँ, जैसे मेरे शरीर के अंदर भी शून्य है शून्य है, बाहर वातावरण में भी शून्य है, जैसे वृक्ष दिखाई दे रहा है, उसके आजू बाजू में जो जगह है वो भी शून्य के रूप में ही दिखाई देती है। उसी तरीके से शरीर का होना भी शून्य के सह अस्तित्व में बना हुआ है। मैं आवश्यकता अनुसार शरीर के साथ सूचनाओं का आदान प्रदान कर पा रहा हूँ, ये मुझे दिखाई देता है। और तो उसमें ये चीज़ें मुझे समझ में आ रही है। दूसरी बात जो है, कमिटमेंट की बात अगर मैं करूँ तो मेरे आ, अभी मैं औरंगाबाद से हूँ तो यहाँ एमआईटी कॉलेज है। एमआईटी कॉलेज में विनय भैया यहीं के हैं, तो उनसे मेरी बात हुई है और बात ये हुई है कि इंट्रोडक्टरी यूएचबी अपने कॉलेज में स्टूडेंट के लिए, टीचर के लिए और क्लास थ्री क्लास फोर के लिए एक एक यूएचबी का आयोजन करने की बात हमारी हुई है और उन्होंने इस बात को आ, माना है कि हेल्प करेंगे और टाइम पड़ा तो एज ए गेस्ट स्पीकर करके भी वो जिम्मेदारी लेंगे। तो ऐसी बात हुई है। तो मुझे लोगों में जाकर और लोगों को ये इंट्रोडक्टरी यूएचबी इंट्रोडक्टरी के बारे में दो तीन वर्कशॉप लेना है, तो मैं उसकी तैयारी कर रहा हूँ। और पहले स्टूडेंट को ही हम लेंगे, स्टूडेंट के लेने के बाद फिर जैसे जैसे स्टेप बाय स्टेप हम टीचर, बाद में क्लास फोर, क्लास थ्री, ये इन लोगों को शामिल करेंगे और यूएचबी इंट्रोडक्टरी के द्वारा इसमें से हम स्क्रीनिंग करेंगे और उसमें जो अच्छे लोग हैं उनको भी हम इसमें इस मुहिम में शामिल करेंगे। और ये मेरी भूमिका है। और दूसरी भूमिका ये है कि मैं बहुत सारे यूएचबी के जो सेशंस चलते हैं उससे मैं जुड़ा हुआ रहता हूँ। हेल्थ सेशन से मैं जुड़ा हूँ। बाद में मॉर्निंग सेशन में जो यू एच पी थ्री हुआ था उससे मैं जुड़ा था। उसके बाद अभ्यास एक और अभ्यास दो जो पिछले बार हुआ उससे मैं जुड़ा ही था, और अभी आने वाले समय में जो एक तारीख से होने वाला है उसमें भी मेरी भूमिका रहेगी। और आ, रहा वॉलंटियरशिप की बात तो आ, वो भी मैं कर सकता हूँ, लेकिन प्रॉब्लम ऐसी आती है कि इवनिंग सेशन जो है वो हम हैंडल कर सकते क्यों, और जो वर्कशॉप चलते हैं वो नाइन टू फाइव चलता है, इसलिए उसमें पॉसिबल होता नहीं, क्योंकि हमारे बहुत सारे काम प्रोजेक्ट पीएचडी गाइड होने के नाते वो बहुत सारे काम वो चलते रहते, लेक्चर्स चलते रहते, तो इसलिए वो थोड़ा वहाँ समय पे समय नहीं निकल पाता। लेकिन इवनिंग टाइम पे मैं अपने को थोड़ा सा खाली रखकर ये बहुत सारे काम मैं कर सकता हूँ। तो ये मेरी कमिटमेंट है। और जैसे इसमें बोला गया था कि आप एक या दो घंटे तो खुद के लिए दे ही सकते हैं, तो बात ये नहीं है एक दो घंटे के लिए, ये स्वयं के परिमार्जन के लिए कार्यक्रम है, तो एक दो घंटे से तो होता नहीं है, ये मैं भी मानता हूँ। लेकिन ये लाइफस्टाइल में अगर आप लोग लेते हैं या सभी लेते हैं तो इससे खुद में परिमार्जन होता और हम शरीर को और मैं को ठीक तरीके से देख सकते हैं, प्रकृति को देख सकते हैं और अपने ज़रूरत का निर्धारण कर सकते हैं। ज़रूरत के निर्धारण की बात अगर मैं करूं तो अभी मेरी कंडीशन ऐसी है कि पहले मैं, मेरे पास बहुत सारे कपड़े हुआ करते थे, लेकिन मैंने अभी निर्धारण किया है तो उसमें मेरे वो ज़रूरतें के हिसाब से कपड़ों की खरीदारी कम हो गई है। आ, बड़ी गाड़ियां और बंगले लेने का विचार कम हो गया है। कारण क्या है कि जितना है वही बहुत है, ऐसा मेरा भी सोचना है। तो ये सब चीजें जो है व्यक्ति में परिमार्जन होने की आवश्यकता है। मैं तो कर ही रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि जितने भी मेरे भाई बहन सुन रहे हैं वो सभी लोग इस विचार पर, इसी विचार के साथ काम करेंगे तो वो खुद भी सुखी रहेंगे और वो खुद सुखी रहेंगे तो दूसरे भी उनको देख के सुखी रह सकते हैं। तो ऐसा मेरा मानना है। तो भैया ये मेरी छोटी सी शेयरिंग है और इसमें से कि, किसी भाई को कुछ सजेशन या कुछ क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। सो धन्यवाद भैया।
जी धन्यवाद भैया।
जी राजेश जी नमस्ते, बहुत ही बढ़िया और विस्तृत।
नमस्ते नमस्ते भैया, बहुत दिन बाद बात हो रही है। नमस्ते, बोलिए सर।
जी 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 भाई एक छोटा सा प्रश्न है, आपने जो उदाहरण दिया मोबाइल का बहुत अ, बहुत ही सही सटीक लगा है।
जी।
सिर्फ एक क्वेश्चन ये बना कि मोबाइल साथ में बाजार में लेके जाना, ये आपकी मान्यता थी कि सही समझ थी?
जी।
बस भैया इस पे थोड़ा बताएंगे।
मान्यता तो नहीं, उसको हम जरूरत बोल सकते हैं। कारण क्या है कि अब ये देखिए, ये तो पता है कि भीड़ थी वहां पे, है, और वहां पे सिर्फ मेरा ही मोबाइल नहीं, मेरे साथ साथ कम से कम 25 लोगों के मोबाइल चोरी हुए थे। और जब मैं एफआईआर के लिए पुलिस स्टेशन गया तो 25 लोग वहां खड़े मेरे को दिखे। मैं ये भी पूछ रहा था, और बहुत लोग तो ये बोले कि आपको ये पता है, आप समझदार है, तो मोबाइल लेके आए ही क्यों?
<laughs>
यही सवाल मेरे घर, यही यही सवाल मुझे मेरे घर में भी बोला गया कि आपके पास जब पैसे थे तो मोबाइल लेके क्यों गए?
आए क्यों? जी जी।
यही सवाल था।
पैसे लेके जाना था, बराबर जी भैया।
पैसे लेके जाना था और पैसे दिए भी थे, लेकिन मोबाइल इसलिए रहता है कि कभी-कभी क्या है, इमरजेंसी कुछ मैसेज, इमरजेंसी कॉल आते हैं तो उसको अटेंड करना पड़ता।
जी। हाँ, हाँ, वो, वो आपने
बेसिकली क्या है, आप लोग डॉक्टर फील्ड से है तो मोबाइल छोड़ के 2 घंटे 3 घंटे रह नहीं सकते, क्योंकि इमरजेंसी कॉल रहते, इमरजेंसी मैसेज रहते, तो वो सब देख के हम आगे के जो रणनीति है वो तैयार करते, उसके लिए मोबाइल साथ में था।
नहीं भैया।
तो मान्यता तो मान्यता थी तो ही कम से कम 25 लोग तो मोबाइल लेके आए, उन लोगों के मोबाइल चोरी हुए, तो ये कहीं ना कहीं मान्यता तो थी ही।
जी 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 मुझे धन्यवाद भैया, नमस्ते सभी को, बहुत ही बढ़िया शेयरिंग।
जी भैया, नमस्ते नमस्ते भैया।
जी नमस्ते सभी को, बढ़िया।
जी जी धन्यवाद भैया, राजेश कुमार भैया, आपकी शेयरिंग बहुत ही सुंदर रही।
जी बढ़िया, सरल सहज रही दोनों साथियों की। राजेश भैया के बारे में कहूँ तो उन्होंने बिंदुवार ढंग से एक मुद्दे पे अपनी बात रखी और जीने से जोड़कर कुछ उदाहरण भी दिए जहाँ पे उनका ध्यान गया, और पहले की परिस्थिति, पहले उसी परिस्थिति में उनकी क्या स्थिति होती और अभी कैसी स्थिति बनी है, उसमें उनको अंतर दिखाई दिया। और उनकी तत्पर जो भी अवसर है वहाँ पर उनको कॉलेज में करते इसके लिए तत्पर हैं, तो बहुत ही बढ़िया भैया। अ, एक बात मैं थोड़ा सा कहूँगा जो साथी शेयर व्यक्ति को लेकर कि जैसे, अ, इस चीज में थोड़ा सा हमको और बारीकी से देखना है और रखना है बात को कि कोई चीज को विचार में वो एक स्थिति है, बट वो हमारे देखने में आ रहा है एक अलग स्थिति है। कई बार ऐसा हो रहा है कि जब हम बिंदुवार ढंग स्थिति करते हैं, हम एक बिंदु पे ऐसा कहते, कह पाते हैं कि हाँ ये इतना मुझे दिखाई दे रहा है या ये मुझे दिखाई दे रहा है, शून्य मुझे दिखाई दे रहा है, परंतु देखना नहीं है, है ना। ये तो बात सामने आई है, आपको सुनने में आया है और उस पर स्पष्टता बन रही है। हो सकता है एक आगे की स्थिति दिख रहा है तो बहुत अच्छी बात है, परंतु उसको थोड़ा और बारीकी से अपने आप में ऑब्जर्व कर लें उनको, या ये हमारे विचारों में मुझे स्पष्ट है।
तो बढ़िया है राजेश भैया, आपके साथ अच्छी संभावना है, औरंगाबाद में आप पढ़ा रहे हैं, वहाँ एक बड़ी टीम भी बनती जा रही है, कई सारे साथी हैं, तो आपके लिए तो बहुत सारा अवसर है self funded face to face workshop में भागीदारी करने का। जी, तो मेरी तरफ से दोनों साथियों को शुभकामना, बधाई।